फिशिंग विलज चैनल में आपका स्वागत है आज हम लान फिश के बारे में बात करेंगे टेरोईज जहरीली समुद्री मचली की एक प्रजाती है जिसे आमतोर पर लान फिश के रोप में जाना जाता है जो इंडो पैसिफिक की मूल निवासी है इसे फाय फिश, टिकी फिश, टेस्टी फिश या बटरफ्लाई कॉड भी कहा जाता है यह लाल, सफेद, मलाईदार या काले बैंड, बिखावटी पैक्टोरल पंग और विशेला, नुकीली फिन की रनों के साथ विशिश चेतावनी रंग की विशेशता है एक बार जब इसकी जहरीली रील को हटा दिया जाता है, तो साफ किया जाता है, और किसी भी अन्य मचली की तरह छान लिया जाता है, लाईद फिश मनोरम समुद्री भोजन बन जाती है लाईद फिश के प्रसार और प्रभाव पर शोद कर रहे एन ओएए वैग्यानिक अब समुद्री भोजन बजार को प्रोटसाहित कर रहे हैं, ताकि रीव समुदायों पर प्रजातियों के प्रभाव को कम किया जा सके हलका, नम, मक्खन युक्त और बहुत कोमल, निश्चित रूप से सफेद मानसल फिन मचली का सबसे मजबूप नहीं एक अच्छी तरह से बनाए गए सेविच में, लाइंग फिश आपके मूँ में पिघल जाती है, जबकि मक्खन नीमबू के रस के साथ अच्छी तरह से संतुलित हो जाती है सेविच में यह बलकी द्रिड है और लॉबस्टर और जीनगा के बीच एक क्रॉस की तरह स्वाद लेता है आमतोर पर स्नेपर, ग्रॉपर, लोरे दो, वाहू, आमजाक, टूना और बिलफिश जैसे रेस तरह में परोसी जाने वाली अधिकान शन्य मचलियों की तुलना में लाइंफिश खाना एक स्वास्त प्रद विकल्प है लाइंफिश में दिल के लिए स्वस्थ ओमेगा तीन फैटी एसिद, संत्रिप वसा में कम और पारा जैसी भारी धातुएं अधिक होती है 1980 के दशक में लाइंफिश को फ्लॉरिडा के अट्लांटिक तट पर या तो समुद्री एक्वेरियम से मुप्ट करके या बचकर पेश किया गया था लाइंफिश द्वारा आक्रमंड किये गए क्षेत्रों में रीफ मचलियों की कई आबादी में गिरावट आई है और उनकी प्रसार को नियंत्रित करने के प्रयास काफी हद तक अप्रभावी रहे हैं लाइंफिश अच्छी शिकारी होती हैं वे वास्तव में शिकार करने के लिए अपनी जहरीली रीर का उप्योग नहीं करते हैं एक बार जब वे अपने शिकार के करीब होते हैं तो वे अपने बड़े पैक्टोरल पन्खू का उप्योग अपने शिकार पर लंज करने के लिए करते हैं और इसे एक ही बार में निगल लेते हैं उनके कुछ पसंदीदा भोजन में मोलिस्क, छोटी मचलिया और अकशे रुकी शामिल हैं लाइन फिश, जो विशेली रीलो से धकी होती हैं, ऐसे सफल आक्रमनकारी हैं क्योंकि वे विभिन प्रकार के आवासों को सहन कर सकती हैं और वे खतरनाक दरों पर प्रजनन करती हैं उन्हें भी भूठ लगती है और वे जो खाते हैं उसके बारे में बहुत पसंद नहीं करते हैं फ्लोरिडा के वन्यजीव अधिकारी राज्य के पानी में तैरने वाली और देशी मचलियों को आतनकित करने वाले आक्रमक शेटविश की संख्या से इतने अधिक है कि वे मृत लोगों के लिए 5000 डॉलर का इनाम दे रहे हैं संशाइन स्टेट के वन्यजीव आयोग ने 2018 में अपने लाइन फिश चैलेंज की घोशना की आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा हमारे पास 50 से अधिक वीडियो हैं क्रिपया देखे और लाइक एंड सब्सक्राइब करें